AmolJumade जी का सवाल है कि मोबाइल की आदत ख़त्म करने के लिए क्या करना चाहिए। सही, बहुत बड़ी समस्या है।
छोटे बच्चों में भी
छोटे बच्चों में भी ये समस्या आजकल बहुत बड़े पैमाने पर डेवलप हो चुकी है। माँ-बाप ही ये आदत लगा देते हैं। बच्चों को संभालना इतना मुश्किल होता है। पहले की माएँ क्या करती थी कि बहुत ज़्यादा बच्चे पैदा करती थी पचास साल पहले, और ज़्यादा अपने बच्चों की तरफ ध्यान भी नहीं देती थी। घर में काफ़ी लोग रहते थे, बच्चे उनमें पलते बढ़ते थे, एक दूसरे के साथ में खेलते खेलते बढ़ते थे, रोते थे, गिरते थे, बुरी अवस्था में रहते थे, फिर भी अपने बढ़ते रहते थे। आजकल माँ बाप को बच्चे बहुत कम होते हैं, घर में मेंबर्स भी ज़्यादा नहीं होते हैं। रात दिन माँ बाप को बच्चे की तरफ ध्यान देना होता है, क्योंकि हम बच्चे बहुत प्रायोरिटी से पैदा करते हैं, उसके तरफ ध्यान भी देना चाहते हैं, उनको अच्छे ढंग से बड़ा करना चाहते हैं, और रात दिन उनको हैंडल करना मुश्किल हो जाता है, तो शॉर्टकट कर कर उनके हाथ में मोबाइल दे देते हैं। और बचपन से उनको छः माह का, सात माह का बच्चा, आठ माह का बच्चा, तब से उसको मोबाइल की आदत लगती है। दो साल होते होते वो मोबाइल में अलग-अलग चीज़ें ढूंढना सीख जाते हैं। मोबाइल उनके जीवन का हिस्सा बन जाता है। मैं पिक्चर देखने जाता हूँ, थिएटर में जाता हूँ, मुझे बहुत पसंद आता है पिक्चर थिएटर में देखने का। मैं हमेशा कोशिश करता हूं कि ऐसी जगह बैठूं कि सामने कोई जवान लड़के ना बैठे, लड़के लड़कियां ना बैठे। वो पिक्चर देखते ही नहीं है, लगातार टक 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 मोबाइल पर करते रहते हैं। मुझे लगता है काहे को पैसे खर्च कर कर आते हैं पिक्चर देखने के लिए, क्योंकि जब भी मोबाइल पर वो टक टक करते हैं तो उसका प्रकाश मेरे आंखों पर आता है। और आपको तो पता है थिएटर में जब भी प्रकाश रहेगा कहीं भी थोड़ा सा, तो भी पिक्चर अच्छे ढंग से आप देख नहीं पाते हो। मुझे हमेशा उनको कहना पड़ता है कि भाई प्लीज आपको मोबाइल देखना है देखिए, लेकिन वो प्रकाश कम से कम मुझ तक ना पहुंचे इतना तो देखिए। वो ऐसा मेरे तरफ देखते हैं कि अब बूढ़ा आदमी है, इसको अक्ल नहीं है, मोबाइल का महत्व मालूम नहीं है। अरे भाई, रात दिन अगर आपको मोबाइल के साथ ही जीना है तो क्यों पिक्चर देखने आते हो, क्यों शादी करते हो, क्यों लव करते हो, क्यों गर्लफ्रेंड और बॉयफ्रेंड होता है? मोबाइल ही तो आपका गर्लफ्रेंड है, बॉयफ्रेंड है, सब कुछ है। यहां तक ये आदतें हो चुकी है, ये मैं बहुत अच्छा ढंग से जानता हूं। इसको अगर छोड़ना है, सबसे पहले यहां हमको तय करना पड़ेगा कि ये आदत बुरी है, इससे हमको दूर रहना है, हमारा समय बचाना है, रात दिन इसमें जो हम कॉन्सेंट्रेट होते हैं उससे हमको आपको बचाना है। और फिर इसके साथ में आप प्रोग्रेसिव रिलैक्सेशन विद सजेशन का उपयोग कर सकते हो या फिर सम्मोहन के सजेशन का उपयोग कर सकते हो और अपने आप को बचा सकते हो जब तक आप नॉर्मल हो तब तक। एक बार आपको मोबाइल का पूरी तरह से ऑब्सेशन हो गया, और फिर आपको बीमारी हो गई mobile की, ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर इसको हम कहते हैं। ये नया नई बीमारी है, यानी ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर ये नई बीमारी नहीं है, mobile का ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर होना ये नई बीमारी है। ये बीमारी अगर एक बार हो गई तो फिर उसको टैकल करना, उसको कंट्रोल करना बहुत डिफिकल्ट है। मैं आजकल नई पीढ़ी के लोगों को कहता हूं कि आपके बॉयफ्रेंड को या गर्लफ्रेंड को रात दिन अगर mobile पर रहने की आदत है तो शादी करना कि नहीं बार बार सोचिए, क्योंकि उसके जीवन में आपसे ज़्यादा mobile महत्व का होगा। तो ये आप हैंडल कर पाओगे क्या नहीं, पहले से सोचिए। तो इसलिए आजकल शादी में, शादी करते वक्त mobile की कहाँ तक आदत है ये भी एक महत्व का सवाल होना चाहिए। यहाँ तक ये बात आप पहुँची हैं। लेकिन अगर आप तय करते हो, अपने आप को ठीक ढंग से कंट्रोल करना चाहते हो, डिसिप्लिन करना चाहते हो, तो कॉन्शियसली तय करना और अपने सबकॉन्शियस को ठीक ढंग से डिसिप्लिन करने के लिए प्रोग्रेसिव रिलैक्सेशन विथ सजेशन या फिर सम्मोहन विथ सजेशन का उपयोग कर कर उस पर आप ठीक ढंग से काबू पा सकते हो।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो उसे ज़रूर लाइक करें। लोगों में ये अवेयरनेस फैलाने में हमारी मदद करें। वीडियो को ज़रूर शेयर भी करें। तो हमारे YouTube चैनल Shyam Manav को विजिट करें। ऐसे सारे वीडियोस का आनंद लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। उसके लिए सब्सक्राइब बटन दबाएं। नए वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।